दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. देखिए, machhli khane ka fayeda के बारे में हमने video बनाया। अब आपको बताता हूं कि machhli खाने का क्या नुकसान है। दोस्तों, तो इसका दो पार्ट मैं बना चुका हूं, जिसमें मैंने बताया था कि machhli खाने का क्या नुकसान है। ये तीसरा पार्ट है। तो दो, दोस्तों देखिए, machhli खाने का नुकसान ब्लड प्रेशर में ज़रूरत से ज़्यादा कमी के रूप में देखा जा सकता है। दरअसल machhli में पाया जाने वाला ओमेगा थ्री फैटी एसिड बढ़ते ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद कर सकता है। तो ध्यान रखना है दोस्तों। दोस्तों, जिनका ब्लड प्रेशर कम है, अगर वो अधिक मात्रा में machhli खाते हैं तो ब्लड प्रेशर ज़रूरत से ज़्यादा कम हो सकता है। तो दोस्तों, कभी भी आप machhli खाइए, सावधानी से खाइए, अपने बॉडी के ज़रूरत के हिसाब से खाइए और देखिए कि आपके बॉडी में क्या दिक्कत है, क्या तकलीफ़ है, उसके बाद से सावधानी से खाइए। इस video में मैंने आपको बताया कि अगर आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा है तो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए आपको machhli थोड़ा खाना चाहिए। डॉक्टर से राय ले लीजिएगा, बेहतर रहेगा। लेकिन मैं आपको बताऊं कि machhli खाने से ब्लड प्रेशर कम होता है, लेकिन अगर आपका ब्लड प्रेशर पहले से ही कम है तो उस स्थिति में अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा machhli खाते हैं तो इसका मतलब है कि ब्लड प्रेशर और कम हो जाएगा। तो दोस्तों, सावधान रहिएगा, machhli ज़रूर खाइए, लेकिन पहले देखिए कि आपके शारीरिक ज़रूरत को पूरा करने में कितना ये मदद कर रहा है या आपको नुकसान पहुंचा देगा। इसको इस बारे में जानकारी रखिए, उसके बाद से machhli खाइए। तो दोस्तों, ये video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे ख्याल से इस video को आप अपने जानने वाले लोगों के पास शेयर कीजिए ताकि इस video को देख करके फ़ायदा उठाएं। दोस्तों, अगर आप लोगों में से किसी को इस video से फ़ायदा पहुंचता है, प्लीज़ वापस आकर के हमारे channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस video को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके दोस्तों, Sundar Bihar देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।